हे दोस्तों welcome to our channel Stock Market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।
तो दोस्तों आज है 8 फरवरी 2021 और आज की डेट पे इंडिया का ऑयल एंड गैस सेक्टर का एक दिग्गज कंपनी बीपीसीएल का क्वार्टर थ्री का नतीजा आउट हो चुका है। बट नतीजा दोस्तों थोड़ा सा गिरावट रहा, बट उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ये है कि बीपीसीएल ने यहाँ पे 160% का डिविडेंड अनाउंस किया है। और उसके साथ साथ दोस्तों बीपीसीएल का privatisation related एक न्यूज़ भी आपको साथ देना है। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो के थ्रू हम ये कंप्लीट क्वार्टर थ्री का रिजल्ट, साथ में बीपीसीएल का privatisation और बीपीसीएल में आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है, इसके ऊपर भी पूरा डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों अगर आपके पास TRADING करने के लिए DEMAT ACCOUNT नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT ACCOUNT open कर सकते हैं, जहां पे आपका Brokerage फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT ACCOUNT बन जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं डिविडेंड की नोटिस के ऊपर आ चुका हूँ, उसके बाद हम क्वार्टर थ्री का नतीजे पे चलेंगे और लास्ट में जाके हम आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए उसके ऊपर भी पूरा डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले मैं यहाँ पे डिविडेंड की ऊपर पूरा डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बीपीसीएल ने यहाँ पे इंटरिम डिविडेंड डिक्लेयर किया दिसंबर क्वार्टर में, टोटल सोलह रुपये पर शेयर, यानी एक शेयर के अगेंस्ट में आपको सोलह रुपये मिलेगा डिविडेंड। जैसे कि आपको पता है कि बीपीसीएल का जो शेयर का फेस वैल्यू है दस रुपये फेस वैल्यू वाला स्टॉक है, यानी दस रुपये फेस वैल्यू वाला स्टॉक के ऊपर सोलह रुपये का डिविडेंड पे कर रहा है, यानी 160% का डिविडेंड पे कर रहा है अपने फेस वैल्यू के ऊपर। तो दोस्तों डिविडेंड का बात आता है कि रिकॉर्ड डेट, तो यहाँ पे जो रिकॉर्ड डेट सेट किया है नाइनटीन फरवरी। तो दोस्तों डेट याद रखना नाइनटीन फरवरी ये डिविडेंड का रिकॉर्ड डेट है, तो उसके हिसाब से एटीन फरवरी ये डिविडेंड का एक्स डेट है। तो दोस्तों आप डेट याद रखना, अगर आपको बीपीसीएल का डिविडेंड चाहिए तो आपको सेवनटीन फरवरी यानी सत्रह फरवरी या तो उसके पहले आपको बीपीसीएल का शेयर खरीदारी कर लेना चाहिए, तभी जाके आप बीपीसीएल की डिविडेंड के लिए एलिजिबल होंगे। और ऑलरेडी अगर आपके पास बीपीसीएल का डिविडेंड है तब कोई बात नहीं, आपको जरूर डिविडेंड मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए अब हम देख लेंगे कि बीपीसीएल का क्वार्टर थ्री का नतीजा कैसे आया है। तो दोस्तों मैं अभी क्वार्टर थ्री की कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट के ऊपर आ चुका हूँ। तो यहाँ पे जितने भी नंबर्स हैं सारे इन करोड़ पे लिखा हुआ है। सबसे पहले दोस्तों ये करंट क्वार्टर यानी दिसंबर 2020 का रिजल्ट, यह है लास्ट क्वार्टर यानी सितंबर 2020 का रिजल्ट और यह है लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट। यहाँ पे हम ये तीनों क्वार्टर को एक साथ कंपेयर करने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे मैं पहले आता है टोटल इनकम। टोटल इनकम आता है revenue from operation and others income को ऐड करके, जो कि इस क्वार्टर में कंपनी का टोटल इनकम हुआ है अट्ठासी हज़ार सत्ताईस करोड़ रुपए, यानी 88,027 करोड़ रुपीस, जो कि लास्ट क्वार्टर यानी सितंबर 2020 में कंपनी का टोटल इनकम हुआ था छियासठ हज़ार छः सौ पैंतीस करोड़ रुपए, sixty six thousand six hundred and thirty five crore rupees. तो यहाँ पे आप देख सकते हो सीधा सीधा कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे बहुत ही शानदार जंप आया है। बट ईयर ऑन ईयर यानी लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का टोटल इनकम हुआ था छियासी हज़ार चार सौ पचानबे करोड़ रुपए, यानी eighty six thousand four hundred and ninety five crore rupees. तो चाहे यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर चाहे ईयर ऑन ईयर, दोनों सेगमेंट पे ही टोटल इनकम पे यानी कंपनी का सेल बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, रेवेन्यू ग्रोथ ज़बरदस्त हो चुका है क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी, ईयर ऑन ईयर भी। चलिए हम नीचे चल के देखते हैं कि कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस, जो कि सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ होता है कोई भी कंपनी के लिए, एक्सपेंसेस यानी कंपनी का खर्चा कितना हुआ इस क्वार्टर में, जो कि इस क्वार्टर यानी 2020 के दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस हुआ तिरासी हज़ार दो सौ छप्पन करोड़ रुपए, eighty three thousand two hundred and fifty six crore rupees. तो जो कि लास्ट क्वार्टर सितंबर 2020 में हुआ था बासठ हज़ार दो सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए, यानी sixty two thousand two hundred and twenty eight crore rupees. तो यहाँ पे आप देख सकते हो सीधा सीधा quarter on quarter total income बढ़ने के साथ साथ कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस यानी खर्चा भी बढ़ चुका है, जो कि लास्ट ईयर दिसंबर 2019 की क्वार्टर में कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस हुआ था चौरासी हज़ार चार सौ पचानबे करोड़ रुपीस, यानी eighty four thousand four hundred and ninety five crore rupees. तो यहाँ पे ईयर ऑन ईयर भी काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसेस बढ़ चुका है। चलिए हम नीचे चल के देखते हैं कि कंपनी ने नेट प्रॉफिट कितना कमाया, क्योंकि देखिए एक्सपेंसेस काफ़ी ज़्यादा आया है इस क्वार्टर में, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं profit for the period total income बढ़ गया, बढ़ गया है, बट उसके बावजूद भी यहाँ पे आप देख सकते हो कि नेट प्रॉफिट दोस्तों चाहे ईयर ऑन ईयर चाहे क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों सेगमेंट पे ही गिरावट देखने को मिला है, जो कि इस क्वार्टर में कंपनी का नेट प्रॉफिट आया है 1900 करोड़ रुपए का, यानी 1900 करोड़ रुपीस का नेट प्रॉफिट कमाया, जो कि लास्ट क्वार्टर सितंबर 2020 में था पच्चीस सौ उनब्बे करोड़ रुपए का, यानी two thousand and five hundred and eighty nine crore rupees. तो यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे बहुत ही ज़्यादा गिरावट देखने को मिला एंड उसके साथ साथ दोस्तों चाहे ईयर ऑन ईयर भी, भी काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिला, ऑलमोस्ट टेन परसेंट की गिरावट रहा ईयर ऑन ईयर पे और क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे दोस्तों और भी ज़्यादा। चलिए दोस्तों अब हम नीचे चल के देखते हैं कंपनी का जो ईपीएस है यानी बेसिक एंड डाइल्यूटेड ईपीएस कितना कम या ज़्यादा हुआ, जो कि इस क्वार्टर में है 7.96 का बेसिक एंड 7.93 का डाइल्यूटेड, जो कि लास्ट क्वार्टर सितंबर 2020 में था 11.51 का बेसिक एंड डाइल्यूटेड भी सेम। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सीधा सीधा नेट प्रॉफिट घट जाने के साथ साथ जो इसका बेसिक एंड डाइल्यूटेड ईपीएस है वो भी कम हो चुका है, ईयर ऑन ईयर पे भी चाहे क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे भी, दोनों सेगमेंट पे कम हो चुका है। बट मेरे ख्याल से दोस्तों रिजल्ट पॉजिटिव आया है, क्योंकि कंपनी का एक्सपेंसेस थोड़ा बढ़ गया है, उसके कारण इस क्वार्टर में थोड़ा सा गिरावट देखने को मिला। अदरवाइज अगर आप सेल्स यानी रेवेन्यू के हिसाब से विचार करोगे तो दोस्तों काफ़ी शानदार नंबर आया। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि रेवेन्यू ग्रोथ ज़बरदस्त देखने को मिला। तो दोस्तों मेरे ख्याल से रिजल्ट ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा मतलब नेगेटिव भी नहीं आया, बट बहुत ज़्यादा खराब मतलब एकदम बहुत ज़्यादा ग्रोथ भी नहीं आया। तो दोस्तों हम देख लेंगे कि कंपनी का अलग अलग सेगमेंट पे बहुत सारे सेगमेंट पे बिजनेस है, कहाँ से कितना रेवेन्यू जनरेट किया। जैसे कि आपको पता है बीपीसीएल का जो मेन एंड कोर बिजनेस है वो है पेट्रोलियम का, जो कि यहाँ से सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट होता है। तो इस क्वार्टर में वहाँ से आया है पेट्रोलियम से, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डाउन स्ट्रीम पेट्रोलियम से आया है सतासी हज़ार दो सौ छिहत्तर करोड़ का रेवेन्यू टोटल, जो कि दूसरे क्वार्टर और लास्ट ईयर के मुकाबले बहुत ही शान, शानदार आया है। सेल्स ग्रोथ बहुत ही ज़्यादा जंप हुआ है दोस्तों। तो दोस्तों मेरे ख्याल से रिजल्ट ठीक ठाक है, सेल्स ग्रोथ ज़बरदस्त है, बट नेट प्रॉफिट उतना ज़्यादा कमा नहीं पाया। चलिए दोस्तों अब हम देखेंगे कि बीपीसीएल की शेयर प्राइस में आज यानी मंडे के दिन कैसा मूवमेंट रहा। तो दोस्तों आज बीपीसीएल का शेयर प्राइस पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया, ऑलमोस्ट 1.2 परसेंट की तेज़ी भी था। तो दोस्तों अब बात आता है क्या आपको इसमें निवेश करना चाहिए या नहीं। उसके पहले मैं आपको एक और न्यूज़ दिखाना चाहूँगा, जो कि ये कुछ दिन पहले का ही न्यूज़ है। इसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो भी बना चुका हूँ कि एल आई सी I P O के दिन यहाँ पे अब मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्लियर कट लिखा दिया है कि the Air India and BPCL divestment, जैसे कि आपको पता है कि इसका बीपीसीएल का privatization होने वाला है, तो बीपीसीएल का जो डाइवेस्टमेंट विल बी डन, यहाँ पे शब्द के ऊपर ध्यान देना, विल बी डन यानी हो जाएगा within first six month of the next financial year, यानी सितंबर, यानी अप्रैल से एक नया फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट होने जा रहा है, फाइनेंशियल ईयर 22। तो वहाँ से लेके अप्रैल से लेके सितंबर के अंदर बीपीसीएल का जो privatization है वो कम्प्लीटली हो जाएगा, यानी डाइवेस्टमेंट कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों एक बार यहाँ पे अगर कमिट कर दिया है ऑफिशियल नोटिस के हिसाब से, तो दोस्तों मेरे ख्याल से छः महीने के अंदर हो जाएगा अगर सब कुछ ठीक ठाक रूप में चल रहा तो। तो आप ये शेयर को दोस्तों पकड़ नहीं पाओगे। ये शेयर को मैं आज से नहीं, जब ये शेयर साढ़े तीन सौ, तीन सौ रुपये के आसपास चल रहा था उसी टाइम से मैं आपको बोल रहा हूँ कि बीपीसीएल में यहाँ पे आप खरीदारी करना स्टार्ट कर दीजिए। इसी टाइम पे आप देख सकते हो अक्टूबर से अक्टूबर नवंबर कंटिन्यूस एक सेम पैरेलल लाइन पे चल रहा है, क्योंकि बार बार बीपीसीएल का जो privatization न्यूज़, ये जो privatization ये बार बार डिले हो रहा है, देर हो रहा है। बट फाइनली अभी हमारे इस साल जो यूनियन बजट में हमारे जो एफएम मिनिस्टर है मिसेस निर्मला सीतारामन जी ने वहाँ पे क्लियर कट घोषित कर दिया कि बीपीसीएल एंड एयर इंडिया का privatization हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों उम्मीद है कि अगले छः महीने के अंदर हो सकता है। तो अगर बीपीसीएल का privatization हो गया दोस्तों, ये शेयर प्राइस इतना तेज़ भागने लगेगा, पूरा रॉकेट बन जाएगा, तब आप पकड़ नहीं पाओगे। अगर मैं लॉन्ग टर्म का बात करूँ, काफ़ी बढ़िया स्टॉक है, बट ये भी आप इग्नोर नहीं कर सकते कि बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल भी है, ठीक है। एक समय ये शेयर पाँच सौ रुपये के ऊपर चल रहा था, यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँगा अक्टूबर की महीना पे, यहाँ पे आप देख सकते हो, बट 2018 अक्टूबर, बट उस टाइम पे दोस्तों उसके बाद से गिरावट रहा और गिरावट कंटिन्यू रहा। तो लॉन्ग टर्म का शेयर है, शॉर्ट टर्म के लिए आप इसमें जरूर गलती से भी निवेश मत करना। मैं बार बार बोल रहा हूँ लॉन्ग टर्म के लिए, अगर आपका टारगेट लॉन्ग टर्म है तभी आप इसमें निवेश कीजिए। उसके बाद आज की डेट में अगर मैं कारोबार बोलूँ तो काफ़ी बढ़िया आज वॉल्यूम देखने को मिला, डिलीवरी काफ़ी बढ़िया देखने को मिला, ऑलमोस्ट 35% की आज डिलीवरी देखने को मिला। जो total number of quantity trade हुआ है उसका नंबर भी काफ़ी तगड़ा है, 63 लैक्स ऊपर शेयर यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है आज टोटल, उनमें डिलीवरी हुआ है टोटल बाईस लाख के ऊपर शेयर और डिलीवरेबल परसेंटेज 35%। तो दोस्तों एट the end यही बोलूँगा कि देखिए रिजल्ट ठीक ठाक आया है, मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा नेगेटिव भी नहीं है, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव भी नहीं है, बट डिविडेंड काफ़ी बढ़िया डिक्लेयर किया, तो यहाँ पे शेयर में तेज़ी हो सकता है।
बट आपको डिविडेंड के लिए नहीं, सिर्फ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए इसमें निवेश करना है। बाकी आपकी मर्जी है दोस्तों, क्योंकि पैसा आपकी है तो फाइनल डिसीजन आपको ही लेना पड़ेगा। तो दोस्तों वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो को एक लाइक करके इंकरेज करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।